हाई गाईज अगर आप अपने दुकान ओफिश या फिर बिजनस के लिए एक ब्लाक औड वाइट लेजर प्रिंटर खरे देंगे सोच रहे हैं तो यह एक प्रिंटर जो कि HP द्वारा लॉंच किया गया है नवर स्टॉप लेजर सीरीज के चार प्रिंटर्स वो सबसे बेस्ट होंगे इसमें यह जो है वो सबसे अडवांस वाला इसका मॉडल अंबर है MFP 1200W लेकिन हम यह नहीं कहा है कि आप यहीं मॉडल खरे दिए इसमें से चारों में कुछ वाइफाई वाले वार्म वैरियंट है जिसमें कि आप मोबाइल एप के थूप प्रिंट कर सकते हैं वायरलेसली कंप्यूटर से प्रिंट करते हैं कुछ नॉन वाइफाई वाले हैं लेजर टैंक यह देखिए इसमें क्या होता है आपने सुना होगा आमतवर पर पहले इंक टैंक प्रिंटर जिसमें इंक रिफिलिंग बहुत असान की गई थी कि आप खुछ से अराम से इंक का बडल उजल सकते थे और प्रिंट कर सकते हैं लेकिन यह जो चीज है इसमें भी रिफिल करने की कोई टैंसल ने की उरते हैं आमतवर पर यह लोग जो हैं दूसरे से करा दे थे जो रिफिलर से लेकिन आप यहां पर आसान कर जाएगा चुट्टियों में मात्र 15 सेकंड्स में इसको एक ढखकन है वो खोलिए और यह चीज देख रहे हैं इसके आपको डाल जाएगा अगर आप एक नॉर्मल प्रेस ब्रैकनवाइट प्रिंट कर रहे हैं इससे तो उस पे 19 पैसे 19 पैसे पर प्रिंट आपको पड़ता अगर आप फुल उसमें पिक्चर वगरा है तो यह जो आपको प्रिंट पड़ेगा वो 29 पैसे के आसपास पढ़ने की कंपनी ब करते हैं बताएंगे कैसे इसे इंस्टॉल करना है और क्या क्या इसके हाइलाइट्स खास फीचर से सब कुछ बताने वाले हैं तो इस वीडियो में बने रहे हैं यह एक all-in-one copy scan print सब कुछ ऑप्शन इसके अंदर और आप इसे mini xerox की तरह एक शौप पे इस्नमाल करने के ल आपका user manual और warranty card है इसमें अच्छी तरीके से बताएंगा सारे features के बारे में अच्छे से रखें इसे और यह आपका machine इसके बाद यह है केबल और यह है आपका power cable तो वो था data cable अब हाँ आपको जो है इसे दिखाते हैं इस तरीके से कुछ आपको दिखते हैं सबसे पहले ताकि यह इसलिए लगाया था क्योंकि आप समझ सकी एक विल्कुल नया printer है और इसे यहां से हटाईए तभी printing सुरू हो सकता है आप मैं इसे हटा दिया और इस ट्रे को यहां पे attach करना है उसके बाद paper इसमें load करना है बहुत simple सा process installation इसका paper load कीजिए A4 size जो भी size के paper आप चा अब आपको जरूत होती है आपके power cable को connect करने के लिए और उसके बाद आपको जो है यह data cable अगर आप इस जिरॉक्स की तरह इसमाल करना चाहता है machine की तरह तो जरूत नहीं है इसकी लेकिन computer से printing के लिए जरूत है यहां आप गदालगीस में 220 से 240 भोल्ट तक में काम करता है inverter अब आराम से काम करना अगर आपका inverter जो है वह 550 VA से उपर का है आपको अगर वाइफाई यह वाइफाई का लवैरेंट है तो उसके लिए वाइफाई इस्तमाल करने के लिए आपको HP Smart App का इस्तमाल करना पड़ाएगा उससे इंस्टॉल किजिए अपने smartphone में और उससे आपक मिल जाते हैं एक additional app HP Print Service भी है प्लग इन जो है install कर लिए प्रिंट करने से पहले और जो भी आपको फूटो फिक्चर जो भी हालाकि यह ब्लैक और वाइट प्रिंट करना है प्रिंट कर सकते हैं उससे पहले बहुत से सेटिंग्स भी है आप जिरॉक्स करने जा रहे हैं जब इस इंक भी सेव होता है आप जूम कर सकते हैं और जूम को कम भी कर सकते हैं इस option का यूज करके यह दिखिए जूम किया गया इसे अब माइनस में कर रहा हूं यहां पर आप प्रिंट कर सकते हैं एक बार प्रिंट कमांड आप देंगे तो तो यह बहुत ही अच्छा एक प्रिंटर है चलिए हम आपको दिखाते हैं यह प्रिंट कर रहा है यहां पर बगल में देख रहे हैं छोटा सा एक इंबलेट वाल्व है यहां पर आप इस तरह से इसका यह से और जो अपने काटिस ओर्डर के 103A103A में फिल होता है यह खाली होने पर ब्लिंग करने लाएगा और आप यहां से भी इंडिगेटर लेबल से भी आप समझ सकते हैं कि यह कितना भरागा है आथा हो जाता है तो प्रिंटर नहीं करेगा और आपको बतायागे भरने की जुरुत सब्सक्राइब करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आए आप सब कुछ समझ चिवके होंगे और अगर आपको यह एस्पी के तरफ से आनवाल नेवर स्टॉप प्रिंटर खरिदना है तो जो भी खरिदना हो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से आप पिर आप इसके टूनर रिफिलिंग किट को भी पच्छिस कर सकते हैं जब आपको जरूरत पर जैन्मिन रिफिलिंग किट ही इस्तमाल करें इस पर लॉंग लास्टिंग टाइम वीडियो तक लिए बहुत-बहुत सुप्रिया वीडियो अच्छा है तो प्लीज लाइक कीज इस वीडियो को अपने दोफ्टों में सेर किया हमाल चैनल मों सब्सक्राइब करना बिल्गों में तो थांक्स वरण फोचिंग गाइस बबाई